दोस्तो अगर आप भी रोहित विराट और जडेजा को भेतरीन बल्लेबाज मानते हो तो वीडियो को जरूर लाइक कीजेगा दोस्तो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पहले टेस्ट के पहले दिन रोहित शर्मा ने जहां शतक जड़ा वहीं विराट कोली और रविंदर जडेजा ने मैदान पर उतरते से ही कंगारों की धज्या उड़ा कर रख दी तो इस बीच रोहित के शतक के साथ कोली और जडेजा की तोफानी बल्लेबाजी तो हाईलाइट वीडियो में दिखाएंगे लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि रोहित कोली और जडेजा में से कौन बहतर खिलाडी है अपनी कीमती राय हमें जरूर बताईएगा तो चलिए अब शुरू करते हैं वीडियो दोस्तो जैसा कि आप सभी तो जानते ही हैं कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच चार मैचों की टेश्ट सीरीज का अब आगाज हो चुका है और इस बीच विदर्व क्रिकेट मैदान पर भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच रोमांचक मुकाबला खेला गया जहां इस मुकाबले की शुरुआत भारते कप्तान रोहित शर्मा के टॉस जीतने के साथ हुई और रोहित शर्मा ने टॉस जीत कर पहले बल्ले बाजी करने का फैसला किया वैसे भी विदर्व का मैदान हमेशा से ही गेंदवाजों के लिए अनुकूल रहता है लेकिन दोस्तो आज भारत के बल्ले बाजों ने पहले बल्ले बाजी करके ये बता दिया कि वो इस मैदान पर भी बड़े शॉट लगा कर टेस्ट मैच को टी-टुएंटी की पारी में बदल सकते हैं यहां दोस्तो यहां पर जब भारते टीम मैदान पर बल्ले बाजी के लिए उतरी तो टीम इंडिया की तरब से रोहित शर्मा और शुमन गिल ने पारी की शुरुआत की जहां शुरुआत में लगाता कि ये दोनों ही बल्ले बाज टेस्ट मुकाबलों में बतोर ओपनर जमकर परिक्षा ली जहां इस बीच भारत के बल्ले बाज पूरी तरह से हावी हो गए और देखते ही देखते टीम इंडिया का स्कोर पहले दस ओवर में पचास रन के पार पहुंच चुका था भारत ऐसा लग रहा था कि टेस्ट मुकाबले को टीटवन्टी मैच बनाकर ब 42 गिंदों में 42 रन बनाकर आउट होए और शुम्मन गिल को और शुम्मन गिल को अस्टेलिया कप्तान पैट कमिंग्स ने नातल लियॉन के हाथों कैच आउट करवाया और भारते टीम को ये पहला बड़ा जटका लगा और शुमन गिल के आउट हो जाने के बाद अब बार 40 गिंदों में 28 रनों की पारी खेलकर आउट होए और वो सिलिप में खड़े डेविड वॉर्नर को कैच थमा बैटे जिसके चलते भारत को ये दूसरा बड़ा जटका लगा और अब टीम इंडिया ने अपने दो बड़े विकेट गवा दिये थे बारते टीम दवाम में थी कि आखिर कार अब कौन बल्लेबाज या अच्छी पारी खेलेगा एक तरफ जा रोहित शर्मा अपने शतक की और आगे बढ़ रहे होते हैं तो वहीं दूसरी तरफ एक के बाद एक विकेट गिर जाना भारते टीम के लिए मुसीबत खड़ी कर रहा था लेकिन दोस्तों यह पर विराट कोली ने रोहित शर्मा के साथ मिलकर पारी को संबाला जा इस बीच रोहित शर्मा और विराट कोली की बीच शतकिय साचदारी भी देखने के लिए मिली और इस बीच रोहित शर्मा ने अपना शतक भी पूरा किया और शतक जड़ने के बाद रोहित शर्मा ने के चक्कर में अपना कैच थमा बैठे और यहां रोहित शर्मा ने 210 गिंदों में 184 रनों की पारी खिली और अपनी 184 रनों की पारी में उन्होंने साथ चौक्के और चार बड़े छक्के भी लगाए जैसे कि आप सब यहां पर देख भी सकते हो और वहीं दोस्तों रोहित शर गिंदों में मात्र 35 रनी बना पाए लेकिन दोस्तों विराट कोली अभी भी भारत्य पारी को आगे बढ़ाने का बखू भी रोल निबा रहे थे और विराट कोली की बल्लेबाजी इतनी दमदार थी कि वो अपने शतक पर मात्र 90 गिंदों में पहुंच चुके थे और विर जहां इन्होंने टेस्ट मुकाबले में 57 गिंदों में 72 रन की पारी खेली और इसी के साथ पहले दिन का खेल समाप्त हुआ जहां भारत्य टीम का स्कोर पूरे 90 ओवर के बाद चार विकट के नुकसान पर 488 रनों पर पहुंच चुका है और दोस्तों हम आपको बता दें कि भारत और ऑस्ट्रेलिया की टीम के बीच ये टेस्ट मुकाबला बेदी रोमाचक मोड पर आ गया है जहां भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच ये पहले टेस्ट मुकाबले से ठीक पहले खेला गया इंट्राइ स्क्वार्ड और अभ्यास सत्र का मुकाबला है जो कि कुल मिला कर पांच दिन का होगा और आजी के दिन से भारते टीम ने अपनी प्रैक्टिस सेशन्स को भी शुरू कर दिया है और भारत की ऐसी बल्लेबाजी देखकर उस्टेलिया गेंदवाज भी जरूर घबरा गए होगे कि आखिर अगर ऐसी बल्लेबाजी भारत ने पहले टेस्ट जरूर बताईएगा लेकिन दोस्तों आपको बता दे कि इससे पहले टीम इंडिया के लिए काफी अच्छी खबरे निकल कर आई थी जहां चार मैचों की बॉर्डर गावसकर ट्रॉफी में जस्परीद बुम्रा की बापसी होने पर संच है जो बना हुआ था वो अब चुका है और जस्परीद बुम्रा हम सभी को भारते टीम में शामिल होते हुए नजर आएंगे लेकिन दोस्तों आपको हम बता दें कि सिर्फ मात्र टीम इंडिया में एक यही बदलाव नहीं है अब भारते टीम में कुछ ऐसे नए युवा खिलाडियों को शामिल किया जा दें की भारत और ऑस्ट्रेलिया की टीम के बीच चार मैचों की टेस्ट सीरीज का पहला मुकाबला नौ फरवरी को खेला जाएगा और यह मुकाबला विदर्व क्रिकेट एसोसियेशन इस्टेडिया महराश्टर में होगा हाला कि दोस्तों इस मैदान पर भारतिय टीम का र पर ले जाने नहीं देंगे हमने कप्तान रोहित सर्मा के साथ मिलकर टीम को बिलकुल बदलने का फैसला किया है अब पुराने खिलाडियों की जगहा पर नए यूवा खिलाडियों को भी टेस्ट टीम में मौका दिया जाएगा क्योंकि इन खिलाडियों के प्रदरुशन की हमें ऐसे पिछो पर बहुत जरुवत है जहां गेंद खुमती है हाला कि सालों से ये विचार चल रहा था कि सूरकुमार यादव, हार्दिक पांडिया और प्रतविश और जस्पृत बुम्रा को टीम इंडिया में शामिल किया जाए और अब ये इंतजार हम भारत देश्वासियों का खतम करने चारे हैं क्योंकि हमने BCCI से बातचीत की है और इन खिलाडियों को टीम में बतोर बेंच खिलाडी शामिल करने के लिए हमने काया हाला कि दोस्तों इन खिलाडियों में से अब प्लेंग 11 टीम बनेगी और जो भारत की प्लेंग 11 टीम आपको तर्तिवी नजरा सकती है उसमें एक बार रोहित शर्मा और शुम्मन गिल पारी की शुरुआत करेंगे भारत की सरजमी पर तो टीम इंडिया अपना पर्चम लहराने से पीछे नहीं हटेगी वहीं हम आपको बताते हुए चलें की मुकाबला नागपुर के विदर्व क्रिकेट असोसियेशन इस्टेडियम पर होगा और इस स्टेडियम पर हमेशा से ही देखा गया है की स्पीनर गेंदवाजों को काफी मदद मिलती है और ये लोई स्कोरिंग मैदान है और यहाँ पर अगर भारत की पहले बल्लेबाजी आती है तो रोहित शर्मा और शुम्मन गिल को या टिकर बल्लेबाजी करनी होगी और टीम इंडिया के स्कोर को होले होले आगे बढ़ाना होगा भरत्य टीम में काफी बड़े बदलाव हो है जाँ टीम इंडिया में अब आप सभी को स्कोर्ड में शामिल होते हुए नजर आ रहे हैं चितेस्वर पुजारा, केल राहुल को मौका मिला है रोहित शर्मा जो की कप्तानी कर रहे हैं शरेश अयर, शुमन गिल, सूरकुमार यादव, विराट कोली, अक्षर पटेल, रवीचंदर नश्विन, रविंद्र जडेजा, इशान किशंज और उमेश यादव टीम इंडिया का हिस्सार हैने वाले हैं अमीद है कि आपको दिखाएगी जानकारी पसंद आई होगी वीडियो चलागा तो वीडियो को लाइक करना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना, जिससे की जो आगे अपडेट होगी वो आप सभी को सबसे पहले चैनल पर देखने के लिए मिलती रहे तो मिलेंगे अगले कर इसी जानकारी में तब तक के लिए जै हिंद जै भारत